हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल सोशियोलॉजी विद मनीष पर। डियर फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे टॉप 75 क्वेश्चंस की। जैसा कि आप सभी को पता है कि एग्ज़ाम की डेट अब बहुत नज़दीक है और ये उम्मीद की जाती है कि पीजीटी का एग्ज़ाम नवंबर के महीने में हो जाएगा, तो इसलिए आप लोग अपनी तैयारी को बेहतर बनाएं। इस श्रृंखला में मैं लगातार आप लोगों को चार पाँच हज़ार क्वेश्चन टेस्ट पेपर के माध्यम से करवा दूंगा। और जो लोग हमारा पेड ग्रुप लेना चाहते हैं वो हमसे जुड़ सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं seven zero five four one six one two seven zero पर या seven zero five four eight three nine double zero nine पर। आइए लेक्चर के स्टार्ट करते हैं। और हमारे कोर्स से रिलेटेड जितनी भी जानकारी है वो डिस्क्रिप्शन में दी हुई होती है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि जनांकिकी संक्रमण के सिद्धांत के अनुसार पूर्व अवस्था क्या है। तो जनांकी संक्रमण का जो सिद्धांत है उसमें चार पांच अवस्थाएं होती हैं। उसमें पूर्व जो अवस्था है उसे कहा जाता है मृत्यु दर निम्न हो परंतु जन्म दर उच्च हो। क्योंकि अगर डेथ रेट डाउन होगा तो बर्थ रेट अगर उच्च होगा तो दोनों में एक तरीके से ट्रांजिशनल सिचुएशन बनेगी, इसलिए बी ऑप्शन सही होगा। और मैं आपको बता दूं कि आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि शिशु मृत्यु दर किस राज्य में सर्वाधिक है, गरीबी किस राज्य में सर्वाधिक है, ये सारे क्वेश्चन आपके कोर्स से रिलेटेड हैं, पूछे जा सकते हैं। पेड ग्रुप वालों को ये सभी फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। अगला क्वेश्चन है, समन्वित समितियों में संघर्ष स्थानिक और आवश्यक होता है, इस विचार को किसने कहा है? तो ये कंसेप्ट होता है आईसीए, आईसीए का कंसेप्ट ये दिया है रॉल्फ डेहरेनडार्फ ने। आईसीए का कंसेप्ट, समन्वित दबावकारी समितियां। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस एक में अंतर्निहित सहयोग और संघर्ष के तत्व पाए जाते हैं? तो अंतर्निहित सहयोग और संघर्ष सदैव पाया जाएगा प्रतिस्पर्धा के माध्यम से। प्रतिस्पर्धा में ये चीज़ें एकदम स्वाभाविक हैं। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ इक्यानवे के जनगणना के अनुसार किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? अब कितना ओल्ड क्वेश्चन पूछा है, महाराष्ट्र में। आप लोग कमेंट करके बताएं किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या है और जनसंख्या घनत्व किस राज्य में सबसे ज़्यादा है। अगला पांचवा क्वेश्चन, निम्नलिखित जनजातियों में से किसमें स्त्रियों द्वारा हल छूना, घर पर छप्पर डालना वर्जित है यानी प्रतिबंधित है? तो बहुत ही ये ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है, गोंड जनजाति में ऐसा है। और जनजातियों की संख्या भारत में कितने परसेंट है और कितनी उत्तर प्रदेश के किस राज्य में सर्वाधिक जनजातियां पाई जाती हैं और किस राज्य में सबसे कम, कमेंट करके बताएं आप लोग।
अगला छठा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में प्रतिस्पर्धा के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला ऑप्शन है, एक तो संपत्ति होनी चाहिए प्रतिस्पर्धा के लिए, और दूसरी चीज़ है कि सरकार होनी चाहिए। तो तीसरा और चौथा ऑप्शन यहाँ सही हो जाता है। सातवां नंबर क्वेश्चन आता है, खेतीहर समाज में प्रत्यक्ष नहीं होता, यानी कि डायरेक्ट क्या कौन सी चीज़ है जो नहीं होती है? तो इसमें खेतीहर समाजों में प्रतिस्पर्धा आपको डायरेक्ट नहीं मिलती है। अगला प्रश्न आता है आठवां, अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? तो अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे ज़्यादा जो है वो मध्य प्रदेश में है। देखो क्वेश्चन आ चुका है। अगला, किस जनजाति के लोग वर्षा आने के लिए आग जलाकर धुआँ करते हैं ताकि आसमान में बादल छा जाएं? अब ये रूढ़ियाँ हैं, ये हो जनजाति के लोग ऐसा करते हैं, हो जनजाति, ये बिहार झारखंड इन क्षेत्रों में पाई जाती है। अगला, निम्नलिखित में से तथ्य और मूल्य के बीच में संबंध के बारे में कौन सा कथन सत्य है? आइए देखते हैं, तथ्य और मूल्य के बारे में कौन सा कथन सत्य है। तो इसमें पहला पॉइंट कह रहा है, सॉरी, पहला पॉइंट कह रहा है कि व्यक्ति अपने मूल्यों के समर्थनकारी तथ्यों के प्रति अधिक जागरूक होते हैं। पहला, व्यक्ति तथ्यों के प्रति अंधे हो जाते हैं अगर वे उनमें मूल्यों का समर्थन नहीं करते। बिल्कुल ठीक है, यानी कि कोई बात, इसका मतलब ये है कि अगर कोई बात कही जा रही है तो कितनी उसमें जो है, कितना उसका टेम्परामेंट पे वो सही है, तथ्य झूठे भी तो हो सकते हैं, इसलिए तीसरा विकल्प गलत है और पहला दूसरा सही हुआ। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से संस्कृति को अनिवार्य मानव आवश्यकता की अनुक्रिया किसने कहा है? अनिवार्य मानव की आवश्यकता की अनुक्रिया कहा है मेलिनोवस्की ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेलिनोवस्की, रेडक्लिफ ब्राउन, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, विचलन का क्या तात्पर्य है? विचलन के बारे में किसने सबसे ज़्यादा बताया, आप लोग बताएं। यानी कि जो निश्चित प्रतिमानों से आप दूर हो जाएंगे तो विचलन हो जाएगा। यानी कि आपको आईएएस बनना है, assistant professor बनना है, लेकिन आपने घूस देकर ये काम किया, तो आप समझ लो आप विचलन व्यवहार आप कर रहे हैं। अगला, कौन सा एक समुदाय का उदाहरण है? बहुत बढ़िया प्रश्न। समुदाय का उदाहरण कौन सा है? ऑप्शन ले लेते हैं, सॉरी नहीं है, पूछा है नहीं है। तो किबुत्ज़ एक जनजाति, एक जो है समुदाय होता है, ये है। प्रतिवेश भी है, ये परिवेश होना चाहिए आप, एक परिवेश भी है और एक ग्राम भी है, एक संप्रदाय नहीं, संप्रदाय समुदाय का उदाहरण नहीं है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से प्रस्तुति एकरूपता की कौन सी एक आधारभूत विशेषता है? तो इसमें प्रस्तुति एकरूपता की जो आधारभूत विशेषता है उसमें पहला ऑप्शन ले लेते हैं, जो इसमें जिसमें कहा जा रहा है कि व्यक्ति की परिस्थितियों में सादृश्यता नहीं। दूसरा, समूह के सदस्यों की परिस्थितियों से में सादृश्यता, ये भी नहीं। तीसरा, व्यक्ति की परिस्थितियों के संबंध में सांस्कृतिक प्रत्याशाओं में सादृश्यता, सही है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, जिसके सभी मनुष्य समान सदस्य हैं वह क्या है? वो समाज कहलाएगा। अगला, किस जनजाति में मानव हत्या करने वाले को सामान्यतः न्याय संगतता मिल, मिली हुई है जब हत्या करने वाले के अपराध को दांडिक भोज देने की दशा में माफ़ कर दिया जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। गोंड जनजाति में ऐसा किया जाता है कि आप, आपको अगर दंड मिला है, आप अगर भोज का आयोजन करते हैं तो आपको माफ़ कर दिया जाएगा। पवित्र और अपवित्र की बात कौन करता है? बहुत इजी क्वेश्चन है, इमाइल दरखाइम करते हैं। और पवित्र जो है प्योरिटी एंड पॉल्यूशन की बात कौन करता है? कमेंट करके बताइए। झूम खेती से क्या तात्पर्य है? खे, खे, नाच खेती करते वक्त नाचना गाना नहीं, बल्कि स्थानांतरित खेती। नॉर्थ ईस्ट में सबसे पहले नागालैंड में शुरू हुई थी। कुल से क्या तात्पर्य है? कुल से तात्पर्य है वस्तु अथवा परिवार के विनिमय की प्रणाली से, ये गलत है। समुदाय से, परिवार से, गोत्र से संबंधित है ये। बीसवां क्वेश्चन आता है, इसमें क्या कहा जा रहा है कि मानववाद के बारे में सबसे पहले किसने बताया? तो इस, इससे लगभग सब लोग जुड़े हुए हैं। Tylor, Max Muller, Loewy, Merritt ने इस पे सबसे पहले प्रतिपादन किया है, शुरुआत की है, तो इसलिए मेरिट लगेगा। अगला, संस्कृति के तत्वों के एक व्यवस्था से दूसरी व्यवस्था में हस्तांतरण को क्या कहते हैं? तो इसे कहा जाता है सांस्कृतिक प्रसार, एक व्यवस्था से दूसरी व्यवस्था में जाना, यानी भारतीय संस्कृति अमेरिका वाले सीखें, अमेरिकी संस्कृति भारतीय सीखें। बाईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, सांस्कृतिक परिवर्तन के लिए प्रासंगिक कौन सी बात है? तो आविष्कार एवं खोज, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है सांस्कृतिक परिवर्तन के लिए। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर आता है, इसमें किस जनजाति में भाई तथा बहन एक छत के नीचे साथ साथ नहीं रह सकते, ना ही वे साथ साथ भोज कर सकते हैं? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इसका जवाब है विद्या। विद्या विद्या कहाँ की जनजाति? कमेंट करके बताइए। रामकृष्ण मिशन क्या है? एक समिति है। कौन सा कारक समाज के आकार को बदलने के लिए जिम्मेदार है?
तो जन्म से मृत्यु दर, प्रव्रजन की दशा, ये दोनों चीज़ें हैं। अगर आप माइग्रेट कर गए तो समाज का आकार चेंज हो जाएगा, जैसे गांव से शहरीकरण बढ़ रहा है। जन्म और मृत्यु दर में जो है बढ़ोतरी या घटोतरी होने पर भी ऐसा होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से उस पर चिन्ह लगाइए जो प्रजाति नहीं है। अब इस क्वेश्चन से पहले बता दें आप लोगों को, अगर हमारा पेड ग्रुप लेना है तो आप लेट ना करें, ज्वाइन कर लें। चिन्ह लगाइए जो प्रजाति नहीं है। तो देखो एशिया, एशिया में भी प्रजाति है, भारतीय, नागा, ये सब हैं, इसलिए कोई नहीं लगेगा। और अगला क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि प्रकार व्यक्ति की परिस्थिति के अनुसार नहीं हो रहा है, धार्मिक प्रतिमान जो उसे स्वीकार करने हैं, ये क्वेश्चन। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रजाति में महिला को एक संपत्ति के रूप में समझा जाता है? तो महिला को सीमा नागा जनजाति में एक संपत्ति, एक प्रॉपर्टी के तौर पर समझा जाता है। अगला, मैक्स वेबर के अनुसार सामाजिक स्तरीकरण के तीन आदर्श कौन हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन और बहुत पूछा जाता है और इजी क्वेश्चन नहीं है। तो property, power, prestige, three P model इसे कहते हैं, थ्री पी मॉडल कहते हैं इसे। अगला, एक सर्जन ऑपरेशन करते समय अपनी चिकित्सा टीम के सदस्यों के साथ मजाक करता है, उसका व्यवहार किस प्रकार का है? उसका ये जो व्यवहार है भूमिका अनवधान की तरह से है, यानी कि वो डिस्टर्ब कर रहा है। अगला, परसंस्कृतिकरण की निम्नलिखित में से कौन सी व्याख्या उपयुक्त है? पहला ऑप्शन परसंस्कृति ग्रहण है, यानी दूसरी संस्कृति को सीखना है। दो संस्कृतियों के संपर्क में आने के परिणाम स्वरूप एक दूसरे से प्रभावित होती हैं, यही सही लग रहा है। एक केंद्र में तो ये तो बिल्कुल गलत है। संस्थाएं और सांस्कृतिक प्रतिमान जो सार्वभौमिक रूप से सभी मानव समाज पर गलत। एक व्यक्ति जो दूसरे समूह के सांस्कृतिक तत्वों को आत्मसात करता है, ये गलत। पहला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन बत्तीस नंबर, अनेक सांस्कृतिक और संजाति समूहों के शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के लिए समाजशास्त्रियों ने साधारणतः निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया? एकीकरण का प्रयोग किया है। अगला तैंतीस नंबर क्वेश्चन, हर्शकोविट्ज के लिए संस्कृति का क्या मानव है? तो हर्शकोविट्ज कहते हैं संस्कृति पर्यावरण का मानव निर्मित भाग है, ये बात हर्शकोविट्ज कहते हैं, ये ऑप्शन सही है। अगला चौंतीस नंबर, विलेज इंडिया में सामाजिक परिवर्तन को स्पष्ट करने के लिए मिक्की मेरिट ने सार्वभौमिकीकरण की अवधारणा के विपरीत क्या बात बताई थी? तो सार्वभौमिकीकरण के विपरीत स्थानीयकरण की बात बताई है। अगला, पुरागत समाजों में कौन सी विशेषताएं पाई जाती हैं? पहला तो यांत्रिक एकता, दूसरा है नातेदारी की प्रधानता, संविदात्मक संबंध बिल्कुल नहीं होते थे, सामाजिक विभेदीकरण बिल्कुल नहीं होता था, इसलिए एक और दो सही हो गए। अगला क्वेश्चन आता है, लोकनगरी सातत्य के लिए अध्ययन किया गया। तो पहले तो रॉबर्ट रेडफील्ड ने किया था इसका अध्ययन और मैक्सिको का अध्ययन किया था, ये आप लोगों को पता है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, सांस्कृतिक मदों को दूसरी संस्कृतियों से स्वीकार करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं?
उसे कहते हैं पर संस्कृति ग्रहण। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। मैक्स वेबर ने पूंजीवाद के विकास का संबंध किससे जोड़ा है? मैक्स वेबर ने पूंजीवाद के विकास का संबंध किससे जोड़ा है? तो इसका जवाब ले लेते हैं। उसने जोड़ा है कैल्विन कैल्विनिज्म से। कैल्विनवाद बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दिया था। जल्दी सोना जल्दी उठना एक अच्छी नीति है, एक पैसा कमाना सौ पैसा बचाने के बराबर है, ये सब बातें कही जा रही हैं इसमें। अगला कंसेप्ट है जिसमें कहा जा रहा है संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका में जॉन पीटरसन और जर्मनी के पीटर हेमलो हेल्महोल्ट्ज और जापान के सुगुयामा एक कप कॉफ़ी पीते समय क्रमशः अपनी संस्कृति को अन्य संस्कृतियों से श्रेष्ठ बताते हैं, तो इसको क्या कहा जाएगा? इसे कहा जाता है निर्जाति केंद्रवाद, अपनी संस्कृति को दूसरे से बेहतर बताना। ये कंसेप्ट किसने दिया? कमेंट करके आप लोग बताएं। अगला क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विसंबंधन घटित होने की तब सबसे अधिक संभावना होती है जब एक व्यक्ति क्या होना चाहिए? एक व्यक्ति का भूमि रहित मजदूर होना चाहिए, तब कहीं ना कहीं वो ज़्यादा विसंबंधन को आप समझ सकते हैं अलगाव से, अलगाव तभी वो एलिनेट सबसे ज़्यादा महसूस होगा। अगला क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता समाजों में नहीं दिखाई पड़ती? तो इसका जवाब होता है, पहला ऑप्शन ले लेते हैं, प्रदत्त लिंग लिंग भूमिकाएं, प्रदत्त व्यावसायिक भूमिकाएं गलत, सभी समाजों में सब जगह नहीं पाई जाती, अर्जित व्यावसायिक भूमिकाएं, तो इसका केवल एक जवाब सही होगा। अगला बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? एक महिला कार्यालय प्रबंध जो प्रबंधक मंडल की बैठक में अध्यक्षता करती है, अपनी पुत्री को उसके विद्यालय से लेकर महिला क्लब में ब्रिज खेलने जाती है, वह क्या प्रकट कर रही है? वो प्रकट कर रही है अपनी जीवन शैली को, अपनी जीवन शैली को प्रकट कर रही है। वो भूमिका विन्यास को भी प्रेजेंट कर सकती है यहाँ पर कि उसके कई सारे रोल भी हैं। मेरे हिसाब से इसका आंसर ये होगा, ये नहीं होगा। अगला अगला क्वेश्चन कह रहा है तकनीकी संरचना की क्या विशेषता, तकनीकी संरचना की क्या विशेषताएं हैं? तो तकनीकी संरचना की जो विशेषताएं हैं उसमें पहली विशेषता है द्रव चालित समाज, लिक्विड सोसाइटी। दूसरा औद्योगिक समाज, तो एकदम यही सही है, उद्योगोत्तर समाज कहा जा रहा है, नहीं कि जो पोस्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन सोसाइटी की बात हो रही है। आप लोग कमेंट करके बताएं the coming of post industrial society, industrial society book किसकी है। अगला क्वेश्चन आता है चवालीस नंबर प्रश्न, इसमें कहा जा रहा है रॉबर्ट रेडफील्ड ने लघु समुदाय की परिभाषा में चार बातें कही, विशिष्टता, लघुता, सजातीयता। तो उसमें से चौथी बात कौन सी है? चौथी बात है आत्मनिर्भरता। अगला 45 नंबर पर आते हैं। व्यक्तियों के एक अनौपचारिक समूह को जो विधि बाह्य कहे जा सकने वाले समूह क्रियाकलापों में भाग लेने के लिए नियमित रूप से मिलता जुलता उसे क्या कहा जाएगा? गुट कहा जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं 46 नंबर पर। इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना जिसको मानवों द्वारा किसी कार्य योजना को उचित ठहराने, उसका विरोध करने में प्रयुक्त मानक या सिद्धांत के रूप में पहचाना जाता है, तो उसे कहा जाता है मूल्य, उसे मूल्य कहा जाता है। सैंतालीस नंबर प्रश्न पर आते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि हर्बर्ट रिजले ने भारतीय जनसंख्या के बृहद सात प्रजाति समूह में वर्गीकृत किया। यही अपने आप में क्वेश्चन है, मेरे वीडियो में भी आप देख सकते हैं। अपने वर्गीकरण में उसने किस शब्द का प्रयोग नहीं किया है? तो उसने निग्रिटो शब्द का प्रयोग नहीं किया है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रज-, कौन सा प्रजाति समूह है? तो प्रजाति समूह में काकेशायड हैं। उनचास नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। उनचास नंबर में कहा जा रहा है कौन सा सामाजिक संरचना का तत्व नहीं है? तो सामाजिक संरचना के तत्व में उपसंस्कृतिकरण सामाजिक संरचना का तत्व नहीं है। और लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं पचास नंबर। इसमें कहा जा रहा है निम्नलिखित में से किसने परिस्थिति और संविदा के संक्रमण के विचार को प्रतिपादित किया है? तो हेनरी मेन ने संस्कृति और संविदा के जो है विचार को प्रतिपादित किया है। डियर फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम लोगों ने बात करी है टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस की। ये क्वेश्चन पिछले एग्जामों में कई बार पूछे भी गए हैं और इनोवेटिव क्वेश्चन भी इसमें हैं। आप हमारे टेस्ट सीरीज का लाभ ले सकते हैं। Thank you very much. जय हिंद।